Hello guys, आपका हमारे YouTube channel stock with Deep by ChetiLal Financial Services में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी यहाँ पे पता लगता रहेगा। पे वीडियो को स्टार्ट करते बिना टाइम वेस्ट किए हुए, तो यहाँ पे मैं आज आपको टोटल सात स्टॉक्स बताने वाला हूँ मार्केट के अंदर। देखिए, पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट की। अगर आज की बात करते हैं तो आज भी मार्केट में एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। परसेंटेज वाइज नोट करते हैं तो लगभग एक परसेंट की गिरावट मार्केट के अंदर अभी हो चुकी है। और देखिए यहाँ से रिकवरी की अगर हम बात कर लेते हैं तो दोस्तों करीबन करीबन पचास साठ पॉइंट की जो रिकवरी है वो ऑलमोस्ट मार्केट के अंदर हो चुकी है। अगर मैं निफ्टी के हाई लो की बात कर लेता हूं तो देखिए जैसे आपको यहाँ पे स्क्रीन पे देखने को मिलेगा, लो इसका सोलह हज़ार एक सौ बयालीस बना और हाई सोलह हज़ार दो सौ सत्ताईस, और अभी जो हाई सोलह हज़ार दो सौ सत्तर और वो हाई ओपन हुआ था तो सोलह हज़ार दो सौ सत्ताईस पे। अभी अगर हम बात करते हैं यानी कि सोलह हज़ार एक सौ बयालीस से सोलह हज़ार दो सौ उनचास, ऑलमोस्ट सौ पॉइंट की रिकवरी डाउन साइड से निफ्टी के अंदर आ चुकी है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पे निफ्टी अभी बॉटम आउट बन बॉटम आउट जो है कर चुका है। इसका भी डीप एनालिसिस करेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इस वीडियो में सात ऐसे शेयर्स बताने वाले हैं जिनके अंदर डिप में खरीदारी का मौका है और अभी थोड़ा सा पॉजिटिव टेरिटरी में कुछ शेयर आ भी चुके हैं। जिसमें से पहला शेयर की बात करते हैं तो पहला शेयर है हरिओम पाइप इंडस्ट्रीज। देखिए जैसे जैसे अगर हम बात करते हैं कंस्ट्रक्शन का, तो देखिए कंस्ट्रक्शन का जो काम है चारों तरफ इंडिया के अंदर बहुत ज़बरदस्त बूम पे है। तो वहाँ पे ये पाइप, ये इंडस्ट्री पूरा पाइप वगैरह जो होते हैं उनका कामकाज में कामकाज करती है। रिसेंटली लिस्टेड स्टॉक है। और देखिए अभी अगर हम बात करते हैं प्राइस की, सीएमपी इसका दो सौ चौदह रुपये के आसपास चला हुआ है। और आज के हाई लो की बात कर लेते हैं तो दो सौ दस लो और हाई इसका दो सौ तेईस रुपये था। तो देखिए यहाँ पे आपको खरीदारी करके चलनी है, यहाँ पे टारगेट रखने हैं आपको, यानी कि आप अगर हम बात करते हैं सीएमपी, या तो सीएमपी पे भी खरीदारी कर सकते हैं या फिर आपको यहाँ पे जो खरीदारी करनी है वो करनी है। दोस्तों दो सौ दस से लेकर के दो सौ तेरह, यानी कि इस रेंज के बीच में आपको बाय करना है। ये दो सौ दस से दो सौ तेरह, इसमें जो पहला टारगेट बनेगा वो बनेगा दो सौ सत्रह रुपये का, दूसरा टारगेट जो बनेगा वो बनेगा दो सौ बाईस रुपये का, और जो तीसरा टारगेट यहाँ पे बनने वाला है वो बनने वाला है दो सौ उनतीस रुपये का। ये लॉन्ग टर्म का व्यू थोड़ा सा रख के चल सकते हैं पोजिशनली एक से तीन महीने के लिए। जितने भी मैं शेयर्स बता रहा हूँ एक से तीन महीने के लिए आप लेकर के चल सकते हैं, जिसमें आपको लगभग दस से पंद्रह परसेंट का रिटर्न, Assured Returns आपको इन शेयर्स में मिल जाएगा। दूसरा जो शेयर निकल के आता है दोस्तों यहाँ पे महिंद्रा सी आई ऑटोमोटिव्स लिमिटेड, या इसका हम सिंबल यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हैं, महिंद महिंद डी महिंद सी आई ई। तो इससे भी आप जो है सर्च कर सकते हैं। इसका जो सी एम पी अभी चल रहा है दोस्तों दो सौ पाँच रुपये, यहाँ पे बाइंग करनी है आपको दो सौ से लेके दो सौ पाँच तक, दो सौ से लेके दो सौ पाँच तक आपको बाइंग करनी है। इसमें जो पहला टारगेट बनने वाला है वो बनेगा आपका दो सौ बारह रुपये का, दूसरा टारगेट जो बनेगा यहाँ पे दो सौ सत्रह रुपये का, और जो तीसरा टारगेट यहाँ पे बनेगा दो सौ पच्चीस रुपये का। तो यानी कि चार से पाँच परसेंट से लेकर के दस परसेंट तक इन शेयर्स के अंदर आपको मिलने वाला है। बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, बहुत अच्छे क्वार्टरली रिटर्न्स इस कंपनी के हैं, तो यहाँ पे इस पे भी आप नज़र कर रख के चल सकते हैं। तीसरा जो शेयर निकल के आता है दोस्तों वो बहुत ज़बरदस्त शेयर है आईसीआई बैंक। देखिए पहले भी कई बार बोल चुके हैं कि देखिए जो बैंक है, बैंकों का जो टाइम है ना वो अब आ चुका है। बहुत ज़बरदस्त तरीके से सभी बैंक भगने वाले हैं और देखिए ये एक अच्छा मौका है इन्वेस्टिंग का, अगर आप अभी इन्वेस्ट करके चलते हैं। अगर हम बात करते हैं सीएमपी, तो देखिए इसका जो अभी सीएमपी चला हुआ है वो लगभग दो सौ ग्यारह रुपये बारह रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। दो सौ ग्यारह बारह रुपये के आसपास, सात सौ सॉरी सात सौ ग्यारह बारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। यानी कि सात सौ दस से लेके, आपको मैं लेवल बता देता हूँ, सात सौ दस से लेके सात सौ पंद्रह तक आप इस शेयर को बाय करके बिल्कुल चल सकते हैं, थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए, यानी वन टू थ्री मंथ्स के लिए। इसमें जो पहला टारगेट बनेगा सात सौ पैंतीस रुपये, दूसरा टारगेट जो बनेगा यहाँ पे सात सौ सैंतालीस रुपये, और जो तीसरा टारगेट यहाँ पे बनने वाला है टू फाइव फाइव, दो सौ पच, सात सौ पचपन रुपये, सॉरी सात सौ पचपन रुपये। तो इन तीनों टारगेट्स के लिए इस बैंक के अंदर भी यहाँ पे खरीदारी करके चली जा सकती है। चौथा जो यहाँ पे शेयर निकल के आता है दोस्तों वही Axis bank, same as it is, जैसे आईसीआई वैसे ही एक्सिस। अगर एक्सिस के सीएमपी की बात कर लेते हैं तो छः सौ बासठ रुपये पे अभी फिलहाल ट्रेड कर रहा है यहाँ पे, या हम कह सकते हैं छः सौ पचपन से लेके छः सौ पचपन से लेके छः सौ साठ रुपये तक आप इसके अंदर बाय बाय कर सकते हैं या सीएमपी पे भी खरीदारी करके चल सकते हैं। इसमें जो पहला टारगेट बनने वाला है वो बनने वाला है सिक्स एट सेवन का, ये लेवल ध्यान रखिएगा सिक्स एट सेवन का। दूसरा टारगेट बनेगा यहाँ सिक्स नाइन सेवन का, और जैसे ही सात सौ रुपये क्रॉस करता है तो नेक्स्ट टारगेट इसका सात सौ सात सौ पच्चीस रुपये का। नेक्स्ट टारगेट आप थोड़ा सा लिख लीजिएगा क्योंकि थोड़ा सा मैं यहाँ पे जो लिख रहा हूँ वो थोड़ा सा ऐसे ही चल रहा है। तो जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा वो बनेगा सात सौ पच्चीस रुपये का। तो इन लेवल्स को आप ध्यान रखिए, इन लेवल्स के लिए शेयर को बाय करके चला जा, जा सकता है। नेक्स्ट जो शेयर आता है यानी कि पांचवा जो शेयर आता है दोस्तों वो आता है एसबीआई कार्ड। इसके अंदर भी काफ़ी गिरावट हमें ऑलमोस्ट देखने को मिल चुकी है। आज के अगर हाई लो की बात कर लेते हैं तो देखिए आज का लो सात सौ तैंतीस रुपये, हाई सात सौ छियालीस रुपये और करंटली जो ट्रेड कर रहा है सात सौ पैंतीस रुपये के आसपास। यानी कि सात सौ तीस से लेके 735 तक इस शेयर को बाय करके 101% चला जा सकता है। बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, एक अकेली ऐसी कंपनी जो इंडियन कार्ड प्रोवाइड कराती है और बहुत ज़बरदस्त कार्ड इनके हमें डिस्ट्रीब्यूट होते हुए भी दिखाई दिए और एक अच्छा खासा रिवेन्यू इनका यहाँ से आता हुआ दिखाई दिया है। तो इस कार्ड को, इस कंपनी को यहाँ से बाय करके चला जा सकता है। इसमें जो पहला टारगेट बनने वाला है वो बनेगा 747 का टारगेट, आप ध्यान रखिएगा 747। दूसरा टारगेट बनेगा यहाँ पे दोस्तों 755 का, सात सौ पचपन रुपये का। और जो तीसरा टारगेट यहाँ पे बनने वाला है 769 रुपीज़ का। ये तीनों टारगेट्स के लिए इस शेयर को बाय करके चला जा सकता है। ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कम से कम 5% का जो रिटर्न है आपको इस शेयर के अंदर आता हुआ दिखाई देगा। टाइम ड्यूरेशन वही 1 से 3 मंथ, 1 से 3 मंथ्स जो है लेकर के चलना है आपको। और हो सकता है कि जैसी बॉटम आउट करके मार्केट पॉजिटिव टेरिटरी में आएगी तो वहाँ पे ये शेयर और भी जल्दी ग्रो होते हुए दिखाई देंगे। तो यहाँ पे इन लेवल्स के लिए इस शेयर को बाय करके चला जा सकता है। छठा जो शेयर आता है दोस्तों वो आता है यहाँ पे सिक्स्थ शेयर अदानी पावर। बहुत ज़बरदस्त क्वार्टरली रिटर्न हमें यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिले और ग्रोथ की अगर बात कर ले तो ईयर ऑन ईयर बहुत ज़बरदस्त, बहुत भयंकर ग्रोथ हमें देखने को मिली है। इसका पूरा एक कंप्लीट एनालिसिस भी एक किया है हमने रिजल्ट के बारे में। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। और इसके अभी करंटली प्राइस की बात कर लेते हैं तो देखिए दो सौ बानवे रुपये के आसपास जो है इतनी नेगेटिव मार्केट में भी इस परसेंटेज से जो है एक प्लस चल रहा है ये शेयर। हाई लो की बात कर लेते हैं तो दो सौ अस्सी रुपये, इक्यासी रुपये का हाई बनाया है, टू नाइन सेवन का इसका अपना दो सौ इक्यासी रुपये का लो बनाया है, टू नाइन सेवन का इसने हाई बनाया है। यानी कि हम बात करते हैं दो सौ अस्सी रुपये के आसपास जब भी ये शेयर मिलता है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना रखने वाली बात है, दो सौ अस्सी रुपये के आसपास जब भी ये शेयर मिलता है यहाँ पे बाय करके बिल्कुल चला जा सकता है। अगर जैसे ही तीन सौ रुपये लेवल क्रॉस करेगा, यानी कि देखिए तीन सौ तो हंड्रेड एंड वन परसेंट जाएगा ही जाएगा, यानी कि बीस पॉइंट आपको यहाँ से मिल जाएंगे, दो सौ अस्सी से बाय करते हैं तो बीस पॉइंट ये मिल गए। और जैसे ही तीन सौ का जो एक बहुत ही अहम रेजिस्टेंस है ये ब्रेक होता है तो इसमें जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा वो बनेगा, एक ही टारगेट दे देता हूँ तीन सौ पच्चीस रुपये का। यानी कि आपको टोटल जो यहाँ पे पॉइंट मिलने वाले हैं वो मिलने वाले हैं फोर्टी फाइव पॉइंट्स दो सौ अस्सी पे अगर बाय करते हैं तो। और यहाँ पे अगर मान के चलो आप स्टॉप लॉस भी लगाना चाहते हैं, क्योंकि थोड़ा सा अपनी जो पोजीशंस हैं उनको भी हमें स्टे सेव करके चलना चाहिए, तो यहाँ पे जो आप स्टॉप लॉस लगाएं दोस्तों वो लगाएं दो सौ सत्तर रुपये का, बहुत ही स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस। बाकी 45 पॉइंट के लिए इस शेयर को 101% बाय करके चला जा सकता है। और अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखते हैं, यानी कि एक दो साल तीन साल का नज़रिया लगते रखते हैं, तो फिर आपको पीछे मुड़ के देखने की ज़रूरत है नहीं। जितना भी डिप मिलता है इस शेयर के अंदर उतना ये ऐड करने लायक शेयर है।
नेक्स्ट यानी कि सेवन्थ, सातवां जो शेयर निकल के आता है दोस्तों, सातवां और लास्ट के ई आई इंडस्ट्रीज़। देखिए जैसे जैसे इंडिया के अंदर कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से डेवलपमेंट में है और आगे भी जो ये काम है चालू रहेगा, तो वहीं बहुत सारे प्रोडक्ट्स के अलावा सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट जो प्रोडक्ट आ जाता है दोस्तों वो आ जाता है वायर्स एंड केबल्स। और इसके अलावा अगर हम बात कर लेते हैं जैसे पाइपिंग हो गया, पाइपिंग सिस्टम जो प्लास्टिक के पाइपिंग सिस्टम होते हैं, या हम कह सकते हैं जो आपका बाथरूम वगैरह में जो यूज़ होते हैं, सैनिटरी में जो यूज़ होते हैं, वो प्रोडक्ट भी ये कंपनी बनाती है। बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, बहुत अच्छे खासे रिटर्न्स पे ये कंपनी खड़ी है। अगर हम इसके आज के हाई लो की बात कर लेते हैं तो ग्यारह सौ इकतालीस रुपये का इसने लो बनाया, ग्यारह सौ अठहत्तर रुपये का इसने अपना हाई बनाया है और ग्यारह सौ साठ रुपये पे ओपन हुआ। करंटली बात करते हैं तो ग्यारह सौ बयालीस रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। रिटर्न की बात कर लेते हैं तो ऑलमोस्ट 118% के बहुत शानदार रिटर्न इसने दिए हैं। ऑलमोस्ट जो आपका पैसा है वो डबल हुआ है एक साल के अंदर अंदर। तो देखिए ये जो strategy होती है, इस तरह की जो strategy होती है, इस तरह की जो कंपनी होती है, वो आपको हमेशा पकड़नी चाहिए। सिक्स मंथ के रिटर्न की बात करते हैं तो सोलह परसेंट निकल के आता है और आज की बात करते हैं तो लगभग दो परसेंट इसके अंदर गिरावट है। तो ये जो गिरावट है ना, इसी गिरावट का हमें मौका उठाना है और बहुत अच्छे खासे इसके अंदर टारगेट आने वाले हैं। इस शेयर को आपको ग्यारह सौ तीस से लेके ग्यारह सौ चालीस रुपये तक आपको बाय करना है। ग्यारह सौ तीस से लेके ग्यारह सौ चालीस तक बाय करना है। अगर मान के चलो ग्यारह सौ बीस रुपये तक भी आता है, इन केस मार्केट थोड़ा बहुत वोलेटाइल हो जाती है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऐड ऑन करना है, घबराना नहीं है, कोई स्टॉप लॉस नहीं दे रहा मैं यहाँ पे। अगर मान के चलो ग्यारह सौ भी जाता है, हालांकि इतना आने वाला है नहीं, ग्यारह सौ भी जाता है तो भी आपको ऐड करना है। बारह सौ अस्सी रुपये का, सॉरी ग्यारह एक हज़ार अस्सी रुपये का, एक हज़ार अस्सी रुपये का यहाँ पे आपको एक स्टॉप लॉस लगाना है, एक हज़ार अस्सी रुपये का, ये आप ध्यान रखिएगा, एक हज़ार अस्सी रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है। हालांकि ये ग्यारह सौ भी आने वाला है नहीं बिल्कुल भी शेयर, तो इसको यहाँ से खरीदारी करके चला जा सकता है। इसमें अगर मैं पहले टारगेट की बात करूँ तो यहाँ पे जो पहला टारगेट बनने वाला है वो बनेगा ग्यारह सौ पिछहत्तर रुपये, ग्यारह सौ पिछहत्तर रुपये। दूसरा टारगेट जो यहाँ पे बनने वाला है ग्यारह सौ सत्तानवे रुपये। अगर ये लेवल क्रॉस होता है, यानी कि बारह सौ का जो लेवल है ये भी क्रॉस होता है, तो यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट बनेगा बारह सौ तीस रुपये का। ये तीन टारगेट्स के लिए आपको ये शेयर बाय करके चलना है। और थोड़ा सा और लॉन्ग टर्म के नज़रिया भी रखते हैं तो तेरह सौ का जो लेवल है वो भी टच करते हुए ये शेयर आपको जल्द दिखाई देगा। एक से तीन महीने का जो है टाइम ड्यूरेशन है यहाँ पे। तो इन सातों शेयर्स को यहाँ पे बाय करके चला जा सकता है, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। और इन सातों की सातों कंपनी में जो रिटर्न आपको मिलेगा वो दोस्तों चार से दस परसेंट आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, चार से दस परसेंट, और जो टाइम ड्यूरेशन रहेगा एक से तीन महीने का, यानी कि लॉन्ग टर्म का जो नज़रिया वो थोड़ा सा रख के चलते तो एक अच्छा खासा रिटर्न आपको मिल जाएगा। बाकी और कोई भी अपडेट आता है इस शेयर से रिलेटेड या और किसी शेयर से रिलेटेड तो वो तुरंत हम अपने चैनल के ऊपर अपडेट करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल पे पहली बार विजिट करें तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी पता लगता रहेगा।